देखा मैंने काफी सारे लोग काफी सारे सेक्टोरल mutual funds के बारे में कमेंट में पूछ रहे हैं। देखो, मुझे एक चीज थोड़ी सी समझ में नहीं आती या फिर आप लोगों को नहीं समझ में आती, इस चीज को थोड़ा सा समझने की कोशिश करना। अभी क्या है कि मैंने कुछ ही दिन पहले, कल या परसों में वीडियो बनाया जहां पे मैंने छह mutual funds ऐसे बताए हैं, वो भी index fund, छह index fund ऐसे बताए हैं जहां पे 23 परसेंट से लेकर 26 परसेंट तक के रिटर्न पिछले ऑलमोस्ट 20 इयर्स में, किसी में तो 21-22 साल में भी मिले हैं। क्लियर है? और इन mutual funds का पिछले 20 सालों में तो मिले ही हैं 23 से 25-26 परसेंट तक के रिटर्न्स, पिछले एक साल, दो साल, पांच साल का रिटर्न भी है, वो भी काफी अच्छा है। इसके अलावा इतने सारे स्मॉल कैप funds हैं जिनका रिटर्न्स पिछले कुछ सालों का और लॉन्ग टर्म का भी अच्छा है। मिड कैप funds है जिनका रिटर्न पिछले कुछ सालों का, लॉन्ग टर्म का भी अच्छा है। तो इतने सारे डाइवर्सिफाइड mutual funds हैं जो कि अलग-अलग कैटेगरी के अंदर इन्वेस्ट करते हैं और इतना बढ़िया, इतना तगड़ा रिटर्न बना के दे रहे हैं। उन जो कैटेगरीज के अंदर, उन जो मतलब डाइवर्सिफाइड ये जो mutual funds है, डाइवर्सिफाइड डाइवर्सिफाइड mutual fund कहने का क्या मतलब कि अलग-अलग सेक्टर्स के अंदर इन्वेस्ट करते हैं, अलग-अलग मार्केट कैप के स्टॉक्स के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। क्लियर है? और वहां पे जो फंड मैनेजर है वो मुझसे आपसे तो कई गुना ज्यादा क्वालिफाइड है स्टॉक मार्केट के अंदर investment करने के लिए। तो अगर आपको या मुझे अगर किसी सेक्टर के अंदर पर्टिकुलर दिख रहा है कि उसके अंदर ग्रोथ हो सकती है, तो क्या उन फंड मैनेजर को नहीं दिख रही है? उनको भी दिख रही है, तो वो भी तो पैसा रोटेट करेंगे उस सेक्टर के अंदर और हमसे अच्छे तरीके से वो एनालिसिस कर सकते हैं, उस सेक्टर की एंट्री एग्जिट पॉइंट डिसाइड कर सकते हैं। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि सेक्टोरल फंड में अच्छा पैसा तभी बन सकता है जब आप फुल्ली एकदम डेडिकेट करो अपना समय रिसर्च और एनालिसिस को, एंट्री और एग्जिट पॉइंट ध्यान में रखो, तो ही पैसा बन सकता है। और जो नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर है, आप लोगों को पता नहीं क्या चुल मची रहती है यहाँ पे कि इतना अच्छा पैसा 20 परसेंट, बाईस परसेंट, पच्चीस परसेंट कम रिटर्न नहीं होता है, बहुत ज्यादा रिटर्न होता है। अगर लंबे समय तक बन जाए तो, 10-20 साल तक बन जाए तो बहुत ज्यादा रिटर्न होता है, इतना ज्यादा पैसा बन जाए तो। लेकिन फिर भी आप लोग सेक्टोरल फंड के चक्कर में पड़े रहते हो। कोई भी सेक्टोरल फंड में आप 10 साल तक बने रह जाओ, अच्छा पैसा मतलब जो 25 परसेंट या उससे ऊपर का रिटर्न है किसी भी सेक्टोरल फंड में नहीं मिलेगा। 10 साल, 15 साल, 20 साल तक अगर आप लगातार किसी एक सेक्टर में इन्वेस्टेड रह जाओगे फिर भी नहीं बनेगा। वहां पे आपको साइकिल पकड़ना, सेक्टोरल रोटेशन होता है पैसों का स्टॉक मार्केट में। तो जब जिस सेक्टर के अंदर पैसे का रोटेशन होता है तब वो सेक्टर ऊपर चला जाता है। जैसे कभी हमें आईटी फार्मा ऊपर दिखता है, कभी हमें एफएमसीजी ऊपर दिखता है, कभी हमें मेटल्स ऊपर दिखते हैं। क्या तो हर टाइम पे अलग-अलग सेक्टर्स ऊपर दिखते हैं।
तो हर बार आप अलग अलग सेक्टर में या फिर अभी के टाइम पे क्या हो रहा है कि मार्केट लगातार अच्छा ही कर रहा है तो इसलिए अलग अलग पचास तरीके के एनएफओज अलग अलग सेक्टर्स के आ रहे हैं। लेकिन वो एनएफओज हमारे काम के नहीं है। अभी अगर देखोगे तो ज़्यादातर सेक्टर या तो ओवर वैल्यूड दिखेंगे और जो अंडर वैल्यूड सेक्टर दिख रहे हैं, उनके रिटर्न्स अच्छे बनते नहीं है। बैंकिंग ले लो, ऑटो ले लो, ये रिटर्न्स अच्छे नहीं देते हैं। लंबे समय तक इन्वेस्टेड रहो, कितना भी ये अंडर वैल्यूड हो जाए, इसके अंदर investment करोगे इस इंडेक्स के अंदर आपको बहुत तगड़े रिटर्न्स नहीं मिलेंगे जितने तगड़े आपको नॉर्मल डाइवर्सिफाइड फंड। आप पास्ट डेटा का एनालिसिस तो करो, जिस भी फंड में आप इन्वेस्ट करने जा रहे हो उस इंडेक्स का एनएसई के वेबसाइट पे जाके आप एनालिसिस कर लो कि कितना पीछे रिटर्न दिया है उसने कई सालों में। आपको दिख जाएगा कि डाइवर्सिफाइड funds के रिटर्न उससे कई बेहतर है बिना कुछ के। यही मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आप अपने आप को एक्टिवली इंगेज करके कि दिन रात घुसे हुए हैं स्टॉक मार्केट में और फिर भी 15-17 परसेंट का रिटर्न ही बना पा रहे हैं और बिना कुछ किए हुए बस mutual fund में पैसा छोड़ दिया डाल के डाइवर्सिफाइड फंड में, फिर भी आप 20 परसेंट पच्चीस परसेंट तक के भी रिटर्न बना ले रहे हो, तो ये ज्यादा बेहतर है ना। एक्टिवली मैनेज, एक्टिवली इंगेज करके खुद का समय बर्बाद करके वहां पे वही समय अपने जॉब बिजनेस में देंगे तो और ज्यादा एक्टिव इनकम जनरेट होगी कि उसको और ज्यादा इन्वेस्ट करेंगे और उससे और ज्यादा रिटर्न्स बनेंगे। लेकिन नहीं, उसको छोड़ के पचास तरीके की अब कोई एक्सपोर्ट अपॉर्चुनिटी फंड लॉन्च हो गया तो उसके बारे में अब सोचने लगेंगे, कोई टूरिज्म फंड लॉन्च हो गया उसके बारे में सोचने लगेंगे, कोई बैंकिंग फंड लॉन्च हो गया उसके बारे में सोचने लगेंगे, कोई मेटल फंड लॉन्च हो गया उसके बारे में सोचने लगे। तो ऐसा नहीं होता है। और एज ए रिटेल इन्वेस्टर आपको अपना मेजॉरिटी का जो पोर्टफोलियो है, दो चार पर पांच परसेंट आप खेलने के लिए रख लो, लेकिन मेजॉरिटी पोर्टफोलियो आप डालो डाइवर्सिफाइड फंड के अंदर और वहां पे ज्यादा से ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करने की कोशिश करो। बाकी ये सब नॉइज है, मोह माया से दूर रहना है, इन्वेस्टेड रहना है, होल्ड करके रखना है और इन सब चक्करों में नहीं पड़ना है।